Face beauty on video call. अगर आप व्हाट्सएप यूज करते हो और आप चाहते हो कि उस पर आप किसी भी पर्सन को कॉल करो तो कॉल करने के बाद जो इफेक्ट वो चेंज हो जाता है। लाइक आपके सामने एक सैम्पल आता है जहां से आपको दिखाई देता है कि वन से लेके हंड्रेड तक आप उसे इंक्रीज कर सकते हो ब्यूटी कॉलिंग पे। लेकिन आप इसे कैसे कर सकते हो, किस तरह से, कौन सा एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करने पड़ेंगे, कहां पे ये एप्लीकेशन आपको मिलेगा, क्या ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे मिलेगा, ये इस एप्लीकेशन को आपको कहां से डाउनलोड करना पड़ेगा, सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और मैं काफी सारे मॉडल्स के बारे में आज आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, बिना किसी स्किप के हुए देखिएगा। अगर आपका कोई एक यूट्यूब चैनल है तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अन्यथा इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं आप और एक कमेंट कर दीजिएगा कि आपके फोन का मॉडल कौन सा है। अगर इस वीडियो में आपको सॉल्यूशन नहीं मिलता है तो, तो आपको इस वीडियो को बिना किसी स्किप के हुए देखना है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको जो टिप्स देने वाला हूं, अगर उस टिप्स को आपने अच्छे से ले लिया या तो इस वीडियो को आपने गौर से देख लिया तो हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है कि आपके फोन पे ये वर्क करना स्टार्ट हो जाएगा और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और अदर वीडियो आपको देखने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। चैनल पे अगर पहली बार आए हैं, अगर यूट्यूब चैनल है, आप भी किसी भी कंटेंट क्रिएटर की तरह आप भी अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। हमारे चैनल पे फ्री में चैनल प्रमोशन भी होता है, जहां से बयालीस कंप्यूटर से आपको फ्री में वॉच टाइम, सब्सक्राइबर सब कुछ दिया जाता है। तो चलिए वीडियो के और आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूं कि आपको क्या करने चाहिए और क्या नहीं करने चाहिए और किस तरह से आपको इसे इनेबल करने चाहिए। अगर आपके पास iPhone है, अगर आपके पास रियलमी है, अगर एमआई है, अगर आपके पास ओप्पो है, यानी कि आपके पास जो भी ब्रांड का फोन है, आप उसमें इसे कैसे यूज कर सकते हो, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले बात आ जाती है, हम यहाँ पे बात करते हैं कि यार क्या हम कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं, लाइक क्या हम कोई भी जीबी व्हाट्सएप, एफएम व्हाट्सएप, इससे यूज करके क्या हम फेसबुक यूटी यूज कर सकते हैं। तो मेरा बस एक ही बात कहना होगा, बिल्कुल इसे मत करना आप। अगर आप इसे करते हो, अगर आप सिक्योरिटी पर्पसेस के रूप में इसे देखते हो, अगर आप कोई भी, अगर आप रिलेशनशिप में हो, अगर आप किसी से भी वीडियो कॉलिंग कर रहे हो, तो आप याद रखिएगा कि आपका जो वीडियो है वो कभी भी वायरल हो सकता है। लाइक आपने अगर नॉर्मल वीडियो कॉलिंग भी किया तो वो किसी वेबसाइट पे जाकर रिकॉर्ड हो सकता है, आपका वीडियो कभी भी वायरल हो सकता है, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि वो सारे जो एप्लीकेशन होते हैं वो मोड एप्लीकेशन होते हैं जहां से आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपने इसे यूज कर लिया तो। अगर आप इसे यूज करोगे तो आपके फ़ोन के जितने भी डेटा हैं, आपके कॉन्टैक्ट डिटेल हैं, आपके क्रेडिट कार्ड डिटेल हैं, आपके जीमेल आईडी है, सबका वो एक्सेस लेता है, जिसके बाद आपका अकाउंट तक खाली हो सकता है सिर्फ और सिर्फ एक ब्यूटी के चक्कर में। तो आप ये गलती कभी मत करना कि आप ऑफिशियल व्हाट्सएप को छोड़ के कोई और व्हाट्सएप आप अपने फ़ोन पे इंस्टॉल कर लेना। तो बात आ जाती है कि आपको कौन सा व्हाट्सएप यूज करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, वो मैंने आपको बता दिया। अब बात आती है कि हम इसे कहां से डाउनलोड करें जो हमारे फ़ोन पे ये सपोर्ट करे। तो जैसा कि साइड पे आप देख सकते हो कि हमारे पास अभी आपको दिखाने के लिए एक फ़ोन है जो कि ओप्पो का फ़ोन आपको मैं दिखा रहा हूं। उसके बाद आपको वीवो का दिखाऊंगा, रियलमी के बारे में बताऊंगा, सैमसंग के बारे में बताऊंगा, iPhone के बारे में बताऊंगा। तो आप देख सकते हो कि मैं क्या करूंगा, सबसे पहले आपको डेवलपर मोड पे डेवलपर मोड आप जैसे इनेबल कर लेते हैं ना, उसके बाद आपको करना क्या है वो मैं आपको बारीकी से बता देता हूं। आपको सेवन टाइम बिल्ड नंबर पे क्लिक करना है। बिल्ड नंबर पे आप जैसे क्लिक कर देते हो ना सेवन टाइम, तो आपके सामने एक डेवलपर मोड ऑप्शंस आ जाता है। बिल्ड नंबर पे क्लिक करने के बाद तो वहां पे आप जैसे जाते हो तो आपको वहां पे कुछ एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएंगे जिसे आपको अलाउ करने पड़ेंगे, तभी जाके ये काम करेगा। लेकिन वहां पे वो शो कब करेगा, अब उसकी बारी आती है। तो आपको करना क्या है, आपका अगर वीवो का फोन है, वीवो के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए। अगर आपका phone Android 11 से अपडेट हो गया है तो ये आपके फोन पे कभी भी वर्क नहीं करेगा, क्योंकि बहुत सारे डिवाइस से देखा गया कि आपके फोन पे ये पहले था, लेकिन एंड्रॉयड अपडेट आने के बाद, एंड्रॉयड 11 अपडेट आने के बाद इसे रिमूव कर दिया गया है, क्योंकि सिक्योरिटी पर्पस के कारण कभी-कभी ऐसा हो रहा था कि उसे कुछ बग्स आ गए थे, उसके कारण से उसे वहां से हटा दिया गया था। तो आप अपने फोन पे इसे बैक कैसे कर सकते हो, या तो आपके फोन पे अगर नहीं है तो इस एक्सटर्नल फाइल को आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो, पैकेज को किस तरह से अपने फोन पे इंस्टॉल कर सकते हो, आपको मैं लिंक तक प्रोवाइड करवा दूंगा। अगर आपको लिंक चाहिए तो हमारा इंस्टाग्राम आईडी Techno Pritam, यानी कि लास्ट में आपको Techno Pritam की जगह लास्ट में डबल एम लगाना है और आपको हमारा इंस्टाग्राम आईडी मिल जाएगा। वहां पे आप हमें फॉलो करके वहां से लिंक ले सकते हो, नहीं तो आप हमारे टेलीग्राम पे ज्वाइन होके, और याद रखिएगा अभी आप वहां पे मत जाइए टेलीग्राम या इंस्टाग्राम, अगर आप वहां पे जाते हैं तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, क्योंकि अदर अदर डिवाइस के लिए अदर अदर लिंक है। तो चलिए मैं आपको बता दूं, ये दोनों जगह जाने के बाद आपको लिंक मिल जाएगा, या तो हमें आप मेंशन भी कर सकते हैं वहाँ पे अगर आपका मैसेज जल्दी रिप्लाई नहीं मिल रहा है तो, तो वहाँ पे फॉलो करके आप हमें मैसेज करके लिंक ले सकते हैं। एक्सटर्नल फाइल जो पैकेज होगा जो आपको डाउनलोड करने पड़ेंगे एंड्रॉइड 10 के लिए, तो आप इसे जब डाउनलोड कर कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा, जहां से आप क्या करोगे, एडिशनल सेटिंग पे जाओगे और आपको वहां पे एक सेटिंग देखने को मिल जाएगा जो होगा face beauty for video call. जी हाँ, इसे आप जैसे इनेबल कर लेते हो ना, आपके फोन पे एक ऑप्शंस फिर से आ जाएगा। वो ऑप्शंस क्या हो, चलिए उसके बारे में बात कर लेते हैं। वो ऑप्शंस बस इतना ही होगा कि आप जैसे वीडियो कॉलिंग पे किसी से बात कर रहे हो, नॉर्मल वे में आपको दिखाई देता है कैमरा म्यूट करना, वीडियो अप करना, वीडियो फ्रंट कैमरा लाना, बैक कैमरा लाना, ये सारा ऑप्शंस आपको दिखाई देता है। लेकिन आप इसे जैसे इंस्टॉल कर लेते हो ना, उसके बाद आपके फोन पे एक न्यू फीचर्स, एक पॉपअप ओपन हो जाएगा। जैसे आप वीडियो कॉलिंग किसी भी पर्सन को करेंगे तो, तो वहां पे आपको दिखाई देगा कि यार किस तरह से हम इसे इंक्रीज कर सकते हैं, डिक्रीज कर सकते हैं, सब कुछ आपको दिखाई देगा। ये बात हो गई वीवो के फोन के लिए। अब ओप्पो के बारे में हम बात करते हैं। ओप्पो के फोन पे सी एम टू आपको बिल्ड नंबर पे जाना है, सेवन टाइम आपको क्लिक करना है। सेवन टाइम आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे ना, आपको डेवलपर मोड ऑप्शंस आ जाएगा। और आपके फ़ोन पे अगर ये पहले से नहीं था तो आपको थोड़ी बहुत मेहनत करनी पड़ेंगे इस वीडियो को, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग से कहा है कि आपको एंड तक देखने पड़ेंगे, तभी जाके आपको समझ में आने वाला है कि किस तरह से आप कर सकते हैं। तो अन्यथा आप यही बोलोगे कि यार आपने झूठ बताया, आप इस वीडियो को डिसलाइक करके कोई बात नहीं, अगर आप इस वीडियो को पूरा नहीं देखते हो, बोलते हैं ना आधा ज्ञान कभी भी सही नहीं होता है, तो पूरा ज्ञान जरूर ले लो। जितना भी मैं दे रहा हूँ, जितना भी मुझे पता है उतना मैं आपको जरूर बताऊंगा। और मैंने सारे एक्सपेरिमेंट करके देखे हैं, बहुत सारे फोन पे करके देखे हैं, देन मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो आपको क्या करना है, वहां से इसे ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आपको इस फोन पे अगर देख सकते हो कि मेरे फोन पे ये अर्ली से इनेबल्ड है, क्योंकि मैंने इस पे एंड्रॉइड टेन पहले से यूज करा हुआ है, जिसके कारण से हमारे फोन पे ये शो कर रहा है। तो अब हमें यहाँ पे करना क्या है, ऑप्शंस पे जाना है, वहां से हम इसे इनेबल कर देंगे वीडियो कॉल के लिए। आप देख सकते हो ये मैसेंजर के लिए भी बहुत सारी कुछ ऐसे एप्लीकेशन है जिसमें हम इसे यूज कर सकते हैं ब्यूटी के रूप में, लेकिन हम इस वीडियो में जो कवर कर रहे हैं वो व्हाट्सएप से कर रहे हैं। तो आप यहाँ से व्हाट्सएप इनेबल कर सकते हो, उसके बाद आप यहाँ से वीडियो कॉलिंग का मजा ले सकते हो। वही फुल एचडी में कोई भी इशू नहीं आने वाला है, ना आपका डेटा लीक होगा ना कुछ और होगा, एंड टू एंड क्रिप्टेड रहता है, चाहे हमारा मैसेज हो, वीडियो कॉलिंग हो, कुछ भी हो। तो यहाँ से आप ऑफिशियल वेब से अगर आप यूज करते हो, ऑफिशियल एप्लीकेशन से अगर आप ये फीचर्स यूज करते हो तो नो इशू, कोई भी डाउट नहीं है, कोई भी कुछ नहीं होगा आपको, कभी भी आपका डेटा लीक नहीं होगा। और मैं आपको फिर से एक बार बता दूं कि कभी भी गलती से भी अपने फ़ोन पे ये सारे एप्लीकेशन आप हार्मफुल एप्लीकेशन इंस्टॉल मत करना, जिससे आपका डेटा कभी भी लीक हो सकता है, कोई भी गारंटी नहीं है। तो यार ये सब करने के बाद हम आ जाते हैं, यहाँ पे बात आती है एम आई के फ़ोन के बारे में। एम आई के फ़ोन अभी फ़िलहाल मेरे पास नहीं है, उसका मैं रिकॉर्डिंग भी नहीं कर पाया, लेकिन आपको बता देता हूं कि आपको करना क्या है। जिस तरह से एम आई के फ़ोन पे ये सपोर्ट करना स्टार्ट हो जाएगा और वहां से आप इसे यूज करके अपने फ़ोन पे इसे इंस्टॉल करके अच्छे से यूज कर सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना है, M I dot com global पे आपको जाना है और वहां से आपको एक एक्सटेंशन फाइल मिलेगा वीडियो कॉल के लिए, आप उसे डाउनलोड कर लोगे। जैसे वहां से डाउनलोड करते हो ना, डाउनलोड करने के बाद अब आपको करना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे उसे डाउनलोड कर लेते हो, डाउनलोड करने के बाद आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिस ऑप्शंस में एक ऑप्शंस होगा कि वहां पे आप डेवलपर मोड पे जाएंगे, उस एप्लीकेशन को वहां पे अलाउ करने का ऑप्शंस आ जाता है, आप उसे वहां पे अलाउ कर देते हो। जैसे लोकेशन पे आप जाओगे, मॉक लोकेशन का ऑप्शंस आता है, उसके जस्ट नीचे में आपको एक न्यू फीचर्स देखने को मिल जाएगा। जब आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लोगे तो आपका कोई भी एम आई का मॉडल हो, आप हमें कमेंट करके जरूर बताना, सैमसंग का हो, वीवो का हो, ओप्पो का हो, सब कुछ आप हमें कमेंट करके बताना, ताकि जो मॉडल के बारे में नहीं हो पा रहा है ताकि मैं उस पर सर्च कर पाऊँ और आपके लिए एक वीडियो लेके आ पाऊँ। और मैं आपको स्टार्टिंग से बता रहा हूँ, आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने की कोई भी जरूरत नहीं है। अगर आपका चैनल है यूट्यूब पे तब भी आप सब्सक्राइब, ये आप डाउनलोड जैसे कर लेते हो ना मेरे भाई, डाउनलोड कर लेते हो, उसके अक्सर ये सारे फिल्टर्स जो वो लड़की लोग यूज करते हैं, लड़के लोग तो बहुत कम यूज करते हैं, लेकिन बहुत सारे केसेस में देखे गए जो मुझे कमेंट करते हैं, यार मेरी शादी है, मेरी ये है, मेरे वो देखने वाले हैं, ये करने वाले हैं, तो मुझे बहुत सारे मैसेजेस देखने को मिलते हैं इंस्टाग्राम पे। तो यार मुझे क्या ही बताऊं, मैं इस चैनल पे लगभग तीन से चार वीडियो मैंने इस कैटेगरी के डाल दिए, जिसपे मैंने आपके सॉल्यूशन को मैं लेके आता हूं और आपको बताता हूं। तो एम आई के फ़ोन पे इसे आप यहां से कर सकते हो। सैमसंग के फ़ोन के लिए मैं आपको बता देता हूं कि सैमसंग के फ़ोन के लिए मैं आपको कोई भी वेबसाइट नहीं बल्कि डायरेक्ट आपको टेलीग्राम पे एक लिंक प्रोवाइड करवा देता हूं, जहां से आप उसे यूज करके डायरेक्ट आप यूज कर सकते हो और वहां से आप इसका मजा ले सकते हो, आनंद ले सकते हो। कोई भी चीज़ आपको करने की जरूरत नहीं है, बस अपने फ़ोन का डेवलपर मोड जिस तरह से आपके सैमसंग पे ऑन हो रहा होगा, आप अबाउट सेक्शन पे जाके बिल्ड नंबर पे सेवन टाइम क्लिक करके आप वहां से ऑन कर सकते हो। अब बात आती है iPhone पे क्या हम इसे यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो iPhone के लिए मैं आपको बता दूं कि कोई भी ऐसा एक एप्लीकेशन नहीं अभी तक बना है, नहीं हुआ है जहां से आप इसे face beauty for video call कर सको। लेकिन आपके भाई ने आपके लिए एक जुगाड़ लाया, आई ओ एस फिफ्टीन का अपडेट आया है, उसके बाद हमें न्यू फीचर्स देखने को मिल गया है, जिसका लिंक मैं टेलीग्राम पे आपको वो उसका भी दे दूंगा और वहां से आप उसे डाउनलोड करके वहां से आपको डायरेक्ट जो ऐप स्टोर पे आपको लेके जाएगा और वहां से आप इसे आनंद ले सकते हो और अपने फ़ोन पे इसे इंस्टॉल कर सकते हो। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि कभी भी यार थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज मत करना अपने फ़ोन पे। WhatsApp F M WhatsApp G B WhatsApp, ये व्हाट्सअप वो व्हाट्सअप कभी भी यूज मत करना, आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। मैंने आपको सारे कवर करके बता दिया और मैं आपको पहले भी बता दिया और अभी भी बता रहा हूँ कि आपका जो भी मॉडल होगा, जो भी फ़ोन होगा, आप हमें कमेंट करके जरूर बताना, आप हमें मेंशन करना, आप हमें सब कुछ करना, डीएम करो ताकि मुझे पता चले आपका कौन सा मॉडल है जिसके बारे में मैंने इस वीडियो में नहीं बताया, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में आऊँ और आपके फ़ोन के बारे में आपको बता पाऊँ। और हाँ, मैं लास्ट में भूल गया, अगर आपके पास मोटो का फ़ोन है तो मोटो के फ़ोन पर ये अर्ली है तो उसे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपके फ़ोन पर इनेबल नहीं हो रहा है, इनेबल नहीं हो रहा है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताना कि प्रीतम भाई मोटो का फ़ोन है और हमारे फ़ोन पे ये इनेबल नहीं हो रहा है, किस तरह से हम इनेबल कर सकते हैं। एक मैं शॉर्ट वीडियो जो तीस से पैंतीस सेकंड का होगा वो मैं अटैच कर दूंगा और आपको बता दूंगा कि किस तरह से आप इसे मोटो के फ़ोन पे इनेबल करके face beauty for video call का आनंद ले सकते हो। तो इस वीडियो में बस इतना ही बताना था। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।